Ganpati ji अपने भक्तों को ये संदेश देना चाहते हैं, जरा ध्यान से सुनिए। मेरे भक्तों, मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो? किस बात का इंतजार कर रहे हो? शुभ घड़ी तो तुम्हारे जीवन में दस्तक दे चुकी है। क्या तुमने महसूस नहीं किया? मेरा आशीर्वाद तुम्हारे जीवन में पहुंच चुका है। बहुत लंबे समय से जिस परेशानी से तुम जूझ रहे थे, परिवार के किसी सदस्य के स्वास्थ्य की वजह से भी तुम परेशान थे। धन की कभी ऊंच तो कभी नीच हो रही थी। चलो, धन की समस्या से भी मैं तुम्हें मुक्ति देता हूँ। आज मैं तुम्हें धन, सुख, समृद्धि, शांति और स्वास्थ्य का वरदान देने आया हूँ। हाँ मेरे बच्चे, तुम्हारे जीवन के सारे दुख को मैं दूर करने आया हूँ, क्योंकि जिस प्रकार घने अंधेरे काली रात के बाद हर रोज सुबह होती है, तुम्हारे जीवन के अंधकार के बाद भी सुबह होने का वक्त आ गया है। तुम्हारा अच्छा समय कुछ क्षण पहले ही प्रारंभ हुआ है, इसीलिए तो ये संदेश तुम तक पहुंचा है। तुम मुझे सुन पा रहे हो, देख पा रहे हो, इसीलिए अपनी इच्छा को कहो मेरे बच्चे। मन ही मन मुझसे मांगो जो चाहते हो। वैसे तुम ना भी मांगो तो मुझे पता है तुम्हारी ज़रूरतें क्या हैं। फिर भी मेरे बच्चे, मैं तुम्हें बता दूं, मैं तुम्हारा पिता हूँ और तुम मेरे प्यारे बच्चे हो। तुम मुझे विशिष्ट हो, तुम्हारा जीवन श्रेष्ठ है और मैंने तुम्हें कई गुणों से भरा है। तुम्हारे आने वाले समय में भी मैं हर क्षण तुम्हारे साथ रहूंगा और तुम्हें दिशा निर्देशित करता रहूंगा। मेरे बच्चे, खुश हो जाओ, सारी चिंताओं से मुक्त हो जाओ। तुम्हारा अच्छा समय प्रारंभ होता है अभी से। खुश रहो।